हेलो दोस्तों, मैं Poonam Shah ummeed classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसा कि मैंने आपको लास्ट क्लास में कहा था कि आप लोगों के लिए बिल्कुल सरप्राइज़ है, जिन्होंने ट्वेल्थ पास किए उनके लिए तो बहुत ही बेहतरीन ये सेशन रहेगा। तो इस सेशन को आप एंड तक देखिए, जो अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है इसमें उन सबकी मैं जानकारी आपको मैं दूंगी इसमें, ठीक है। तो एंड तक आप बने रहें। टेक्निकल इशू हो गया था, वॉइस प्रॉब्लम हो गया था, अब वॉइस क्लियर है? सभी मुझे थम्स अप करके बताएं कि वॉइस क्लियर है क्या, ठीक है। तो हम आगे स्टार्ट कर सके क्लास को। इस सेशन को देखने से क्या होगा, आपकी जो एग्ज़ाम प्रिपरेशन के प्रति एक मोटिवेशन आपको मिलेगा, एक आपको स्ट्रेटेजी समझ में आएगी कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होता है, क्या उसकी स्ट्रेटेजी होती है और कौन सी आपकी वैकेंसी है, ठीक है, किस वैकेंसी की हम तैयारी करें कि हम जल्द से जल्द सरकारी नौकरी लग सके। तो मैं आपके लिए यहाँ पे पूरी जो है खुशखबरी आपके लिए लाई हूँ। आपको दिख ही रहा है बैनर में भी कि high court स्टेनोग्राफर आप बनिए। Skill test, efficiency test and typing test, तीनों के ही बारे में। इसमें आपका देखो रिटन एग्जाम नहीं है, इसमें आपका रिटन एग्जाम नहीं है, इसलिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी है कि ऐसा भी मैम एग्ज़ाम होता है जिसमें आपका कोई रिटन एग्ज़ाम नहीं है। प्रैक्टिकल आपका एग्ज़ाम होगा और इंटरव्यू होगा, उसके बेस पे ही आपका क्या होगा, एग्ज़ाम होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो स्किल टेस्ट है, efficiency test है, typing test है, ठीक है। इसके लिए मैंने आपके लिए वीडियो भी बनाया था। तो सबसे पहले हम भर्तियों के बारे में समझ लेते हैं कि ये भर्ती आई किस में है। ये भर्ती है high court में, कोर्ट में आई है, राजस्थान high court की ये भर्ती है। राजस्थान high court की ये भर्ती है जो 406 पदों पर होगी। High court ने और अधीनस्थ जो न्यायालय हैं उनमें 406 पद आएंगे। अब ये किस किस के हैं? जूनियर पर्सनल असिस्टेंट के हैं, जिसके कुल पद आपके कितने हैं, ठीक है। पहले ये देखिए कि इसमें अधीनस्थ न्यायालयों में आशुलिपिक और कनिष्ठ निजी सहायकों के लिए 406 पदों पर शीघ्र भर्ती की जाएगी। विधायक ने जो इंद्रराज सिंह गुर्जर है और विधायक इंदिरा के प्रश्न पर विधि और विधिक कार्य के विभाग में यह उत्तर दिया है, ठीक है। तो अब देखो उन्होंने प्रश्न किया था तो उसका उत्तर में क्या मिला कि जल्दी ही किसकी भर्ती दी जाएगी, 406 भर्तियां दी जाएगी। जवाब के अनुसार उच्च न्यायालय के कनिष्ठ निजी सहायक के कितने पद हैं, 48 पद हैं। और अधीनस्थ न्यायालयों में स्टेनोग्राफर जो ग्रेड प्रथम है उसके 96 आपके पद हैं। स्टेनोग्राफर जो द्वितीय पद है वो 105, द्वितीय सेकंड जो है उसकी क्या है, 105 पद है। स्टेनोग्राफर ग्रेड तृतीय हिंदी भाषा वाले, हिंदी भाषा वाले हैं, उनके पद कितने हैं, 140 पद हैं। और स्टेनोग्राफर ग्रेड तृतीय अंग्रेजी भाषा के लिए कितने पद है, 17 पद है। तो इस सहित तीन सौ अट्ठावन पद तो क्या है, रिक्त है आपके स्टेनोग्राफर के। इसके अलावा जो 48 पद है वो है कनिष्ठ निजिक सहायक के। तो कुल टोटल मिला के पद कितने हुए आपके, 406। तो देखिए जो जूनियर पर्सनल असिस्टेंट है, जूनियर पर्सनल जो असिस्टेंट है उसकी कितनी है, 48 है आपकी वैकेंसी। स्टेनोग्राफर ग्रेड फर्स्ट जो है उसकी 96 है। ये सभी के लिए है, फर्स्ट और सेकंड में हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए है ये, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम वालों के लिए है इसमें स्टेनोग्राफर के लिए। जो सेकंड ग्रेड की आपकी भर्ती आई है उसमें आपकी 105 वैकेंसीज हैं। और स्टेनोग्राफर जो ग्रेड थर्ड है, जो हिंदी के लिए है केवल, उसके लिए 140 सीटें हैं। और स्टेनोग्राफर ग्रेड जो थर्ड है, जो इंग्लिश मीडियम के जो steno कर रहे हैं, steno का मतलब क्या होता है, शीघ्र लिपिक, जल्दी लिखना, जितना जल्दी आप लिखोगे उतना ही क्या होगा, आपकी steno उतनी ही क्या होती है, बढ़ती है। हाँ जी, सभी को, सभी आ जाइए। अब देखिए इसमें ये तो थी आपकी भर्तियां, तो टोटल आपकी वैकेंसी कितनी हो गई, 406 वैकेंसीज आपकी हो गई है टोटल जेपीए को मिला करके। स्टेनोग्राफर की कितनी वैकेंसीज है, कितने रिक्त पद थे हमारे, तीन सौ अट्ठावन। तो तीन सौ अट्ठावन में आप 48 जोड़ेंगे तो टोटल कितनी हो जाएगी आपकी, 406 वैकेंसीज आपकी आ रही है। तो मैंने आपको बोला था कि दो हज़ार जो तेईस है वो आपके लिए स्वर्णिम अवसर लेकर आ रहा है, गोल्डन चांस लेकर आ रहा है, अपॉर्चुनिटी लेकर आ रहे हैं, ठीक है। तो उनके लिए ये बहुत ही बढ़िया पद है और बहुत ही अच्छी नौकरी है, पे ग्रेड भी इसका बहुत अच्छा है। तो देखिए आगे अब इसमें क्वालिफिकेशन आपको क्या-क्या चाहिए और एज कितनी होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम एज के लिए बताते हैं। तो एज आपको चाहिए इसमें मिनिमम 18 और मैक्सिमम 40 इयर्स, ठीक है। और रिजर्वेशन के लिए तो 5 साल का होता ही है उसका तो, ठीक है, तो वो तो आप सभी को पता ही है। अब इसमें क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, इसमें आप देखो इतना सारा आप पढ़ोगे तो मैं बिल्कुल शॉर्ट में आपको बता देती हूँ कि इसमें 12वीं पास चाहिए, ट्वेल्थ पास आपका होना चाहिए, प्लस आपके पास में आर एस सी I T आपकी होनी चाहिए, ठीक है। और जिनके पास ट्वेल्थ परीक्षा में, ट्वेल्थ एग्जाम में अगर आप ट्वेल्थ का एग्जाम दियो और I P आपके सब्जेक्ट है, ट्वेल्थ में अगर आईपी आपके सब्जेक्ट है तो आरएससीआईटी के आपको कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये तो आपकी क्वालिफिकेशन है इस एग्जाम को पास करने के लिए, ठीक है। अब देखिए।
ये आपकी सारी क्वालिफिकेशन आ गई। अब देखिए इसमें इस एग्जाम का होगा क्या, ठीक है, किस तरह से ये एग्जाम होता है। तो स्टेनोग्राफर के बारे में मैं आपको बता देती हूँ। जो शीघ्र लिपिक होती है, आपने देखा भी होगा, कुछ इस तरीके से लिखते हैं इसको, तो ऐसी लिपि को वो आसानी से क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ट्रांसक्रिप्शन उसका कर सकते हैं। एक कोडिंग लैंग्वेज जैसे होती है वैसे ही होती है, उन्हें वो ही होता है। भाई कोर्ट में जैसे गवाह होते हैं तो गवाह होते हैं तो वहां पे भी स्टेनोग्राफर बैठा हुआ है, तो, तो गवाह जो जो बोलता है वो steno में उसको टाइप, steno में उसको लिखता है, देन उसको टाइप करके देता है। तो बहुत आसान वैकेंसी, इसमें पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, बस केवल steno आपको सीखनी है और टाइपिंग आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए और इफिशियंसी आनी चाहिए। इसके बारे में मैं पूरा डिटेल से बताऊंगी। पहले एग्जाम की आप स्कीम को समझ लो। तो देखो, जो इंग्लिश में अगर शॉर्ट हैंड आप करते हो, इंग्लिश भाषा में अगर आप शॉर्ट हैंड करते हो तो उसमें आपको पैसेज दिया जाएगा जिसमें छः मिनट की ड्यूरेशन होगी। छः मिनट के अंदर आपकी स्पीड कितनी होनी चाहिए, नाइन्टी या फिर हंड्रेड वर्ड पर मिनट आपकी होनी चाहिए। तो आपको पूरा पैसेज दिया जाएगा, तो उसको आप लिखोगे steno में, ठीक है। आपको ऑडियो, ऑडियो सुनाया जाएगा, सुनकर के आपको लिखना है, ठीक है। steno में सुनकर के आपको लिखना है और फिर उसको देख करके कंप्यूटर पे टाइप करना है जो आपने steno में लिखा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो ट्रांसक्रिप्शन आपने लिखी है उसको टाइपिंग करनी है। जो डिक्टेटेड पैसेज है, जो बोल करके आपको पैसेज लिखवाया गया था इन इंग्लिश में, वो कंप्यूटर पे आपको क्या करना है, टाइप करना। उसके लिए आपको समय कितना दिया जाएगा, पचास मिनट आपको दिए जाएंगे। और ये कितने नंबर का होगा, सौ नंबर का आपका ये पेपर होगा। ये तो था जिन्हें इंग्लिश शॉर्ट हैंड करनी है। अब सुनिए हिंदी शॉर्ट हैंड। ज़्यादातर स्टूडेंट्स हिंदी शॉर्ट हैंड करते हैं क्योंकि हिंदी लैंग्वेज उनके लिए आसान होती है। हिंदी में उन्हें ऑडियो रिकॉर्डिंग इसमें भी सुनाया जाएगा आपका। देखिए ऑडियो रिकॉर्डिंग आपको सुनाया जाएगा हिंदी में, ठीक है। हिंदी में आपको बताया, इसमें भी आपको छह मिनट में सुनाया जाएगा, पूरा छह मिनट का। हम्म केवल राजस्थान के लिए ही है विद्यासागर जी, राजस्थान के लिए ही है। तो डिक्टेशन ऑफ पैसेज, इसमें भी आपको ऑडियो सुनाया जाएगा हिंदी में और उसको आपको steno में लिखना है। देन आपको उस ट्रांसक्रिप्शन को टाइपिंग करनी है हिंदी में। तो देखिए ऑडियो आप जो सुनाओ सुनाएंगे वो छः मिनट का होगा, छः मिनट के अंदर अंदर आपको लिखनी है। इसकी स्पीड कितनी होती है, जैसे टाइपिंग की स्पीड होती है वैसे steno की भी स्पीड चलती है। तो नाइन्टी या हंड्रेड वर्ड्स पर मिनट वो बोलेंगे और उसी स्पीड से आप लिखोगे।
ठीक है, एक मिनट में इतने वर्ड बोले जाएंगे। अब देख लो स्पीड आपकी कितनी होनी चाहिए। अब देखिए उसको, अब जो आपने steno में लिखा है उसको हिंदी में आपको टाइप करना है कंप्यूटर पे, जिसके लिए आपको 50 मिनट आपको दिए जाते हैं। और इसमें कोई स्पीड का वो नहीं है, वो आराम से आप टाइप करो। स्पीड का भी आपको बताएंगे टाइपिंग का। तो ये तो था आपका हिंदी और इंग्लिश की steno का। तो टोटल मार्क्स इसमें भी क्या है, 100 मार्क्स का ये पेपर है। तो 100 मार्क्स इंग्लिश के लिए, 100 मार्क्स आपके हिंदी के लिए, दोनों के लिए आ गए। अब देखिए यहाँ पे ये तो है steno की बात हमने कर ली, शॉर्ट हैंड की बात हमने कर ली, जिसमें आपको कोई रिटन एग्जाम नहीं देना है। High court की बात कर रहे हैं। अब ये जो ग्रुप सी है ये आपके computer test है, जो चाहे हिंदी शॉर्ट हैंड कर रहा हो चाहे वो इंग्लिश की शॉर्ट हैंड कर रहा हो, दोनों के लिए ही क्या है, फिक्स है कि ये टेस्ट तो आपका होगा ही होगा। अब इसमें क्या क्या होगा, इसमें आपका स्पीड टेस्ट होगा, जो typing test होता है वही आपका स्पीड टेस्ट होगा। 10 मिनट में आपको टाइप करना है और 100 नंबर की आपकी ये टाइपिंग रहेगी, ठीक है। अब इसमें मिनिमम मार्क्स जो एस सी एस टी है या फिजिकल हैंडीकैप है तो उनको तो 20 मार्क्स लाने ज़रूरी है, और जो बाकी अदर्स हैं इनके अलावा जो भी कैटेगरी में आते हैं जनरल, ओबीसी, एमबीसी, उनको 22.5 मार्क्स इनमें लाना पड़ेगा। ये तो इनकी मिनिमम क्राइटेरिया आपको दे दिया कि मिनिमम मार्क्स आपको गेन करने हैं, ठीक है, समझ में आ गया। ये भी 100 नंबर का है आपका स्पीड टेस्ट, 100 नंबर में से आपको इतने मार्क्स लाना तो ज़रूरी है, ठीक है। अब देखिए इसमें, सॉरी 100 नंबर का नहीं है, ये 50-50 नंबर के हैं दोनों, 50-50 नंबर के होंगे ये, ठीक है। तो 50 में से 20 तो एस सी एस टी और फिजिकल हैंडीकैप वाले लाएंगे और 22.5 आपके अदर कैटेगरी वाले लेकर आएंगे। अब बात करते हैं हम efficiency test की। Efficiency test में भी आपको 10 मिनट दिए जाएंगे, एक पेपर आपको थमा दिया जाएगा और आपको सामने पैराग्राफ दिया जाएगा और अकॉर्डिंगली आपको क्या करना है, जो भी क्वेश्चन है उसको आपको फॉर्मेटिंग करनी है। अब वो किस तरह से करेंगे इसके लिए भी मैं आपको डिटेल से, मैंने बनाया भी था इफिशियंसी का एक थंबनेल, मैं आपको दिखा भी देती हूँ। इस थंबनेल में मैंने आपको बताया था कि high court एलडीसी वाले में जो रामबाण सलाह उसमें इफिशियंसी भी दिया हुआ है, तो ठीक है। और कल से मैं इनकी क्लासेस भी लेकर आ रही हूँ। तो देखिए 50 मार्क्स का ये है, इसमें मिनिमम 20 और 22.5। अब ध्यान इसमें क्या देना है, इसमें बेनिफिट क्या है। इसमें बेनिफिट ये है, जो हिंदी की steno सीख रहे हैं उन्हें केवल हिंदी की ही टाइपिंग करनी है, और जो इंग्लिश की steno सीख रहे हैं उन्हें केवल इंग्लिश की ही टाइपिंग करनी है।
दोनों आपकी टाइपिंग इसमें नहीं होगी, क्योंकि चॉइस आपकी है कि आप हिंदी में करना चाहते हो या आप इंग्लिश में करना चाहते हो, ठीक है। तो ये चॉइसेस आपकी है। क्लियर हुआ आपका? तो ये एग्जाम का पूरा पैटर्न है। आपको शॉर्ट हैंड सीखनी चाहिए, शॉर्ट हैंड से आपकी जल्दी नौकरी लग सकती है। रिटन एग्जाम इसमें कोई है नहीं आपका, ठीक है। अब देखिए इसमें आगे, ये मैंने आपको एलडीसी का बताया था कि एलडीसी की जो वैकेंसीज है वो बहुत जल्द आने वाली है। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो ये वीडियो भी आपकी यूट्यूब पे है, आप उसे देखें ज़रूर। और इसका भी मैंने बताया था high court एलडीसी का रिजल्ट जब आ जाएगा तब क-, कुछ बच्चे टाइपिंग स्टार्ट करते हैं, लेकिन आपको अभी से ही करनी है वो टाइपिंग। और ये वीडियो जो मैंने बनाया था इसको आप ध्यान से देखना, इफिशियंसी के बारे में भी मैंने आपको पूरा बताया हुआ है। अब इस क्लास का जो मेन मोटिव है उसकी भी मैं बात करूंगी। स्टेनोग्राफर का भी मैंने आपको बताया था कि स्टेनोग्राफर की और भी वैकेंसी आ रही है जो सीधे सीधे सचिवालय में आपको क्या करवाएगी, एंट्री दिला सकती है। तो इसकी भी आपको तैयारी बहुत अच्छे से करना है। और सबसे ज़्यादा पद इस सचिवालय में आए हैं। अब देखिए हम जो तैयारी करा रहे हैं written plus steno plus typing, इन तीनों की हम तैयारी करा रहे हैं। इफिशियंसी भी आ जाएगी इसके अंदर, इफिशियंसी भी आपकी इसमें आ जाएगी। तो ये तीनों पे ही मेन आपका फोकस है, तीनों ही आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए। इसमें रिटर्न था इसलिए रिटर्न है, लेकिन अभी जो मैंने आपको वैकेंसी बताई है उसमें ये वाला पार्ट आपका नहीं है, केवल आपके ये दोनों पार्ट है। तो ये दोनों पार्ट अगर आपके स्ट्रांग है तो बहुत अच्छे से आप तैयारी कर सकते हैं और बहुत अच्छे से इजी गोइंग मतलब आपका सिलेक्शन हो सकता है। अब ये जो बैचेज हैं वो बच्चों के लिए स्टार्ट किए गए हैं। ये जो इफिशियंसी है, जो high court एलडीसी के एग्जाम के बाद में जो आप टाइपिंग दोगे तो उसमें इफिशियंसी भी आती है, तो उसके बैच हम जो है स्टार्ट कर रहे हैं ऑफलाइन। तो फीस उसकी है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़। और केवीएस के जो जेसीए का चल रहा है आपका प्रोफिशिएंसी का, ठीक है, जेएसए का जो चल रहा है आपका बैच प्रोफिशिएंसी के लिए, उसमें आपके ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का क्या है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में ये कोर्स आपको करवा रहे हैं। तो इफिशियंसी और प्रोफिशिएंसी दोनों के लिए ही आप ये बैच ज़रूर ज्वाइन करें। एक बार आपने सीख लिया तो आगे आपको सीखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। वन टाइम इन्वेस्टमेंट है आप सभी के लिए। बाकी आप व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। ummeed classes का इंस्टाग्राम चैनल अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है।
और टेलीग्राम चैनल आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि उसमें पूरी आपकी क्या हुआ है, पूरी आपकी पीडीएफ जो है वो दी जाती है और क्या नई नई चीज़ें, नई नई चीज़ें जो भी हम अपडेट्स कर रहे हैं वो आपको टेलीग्राम चैनल पे पूरा मिल जाएगा। तो दोस्तों आप उस क्लास को ज़रूर ज्वाइन करिए, उस चैनल को आपको ज़रूर ज्वाइन करिए, ठीक है। तो अब जो इसका बैच है वो चालू कब से कर रहे हैं, तो बैच जो आपका चालू होगा वो ट्वेंटियथ अप्रैल 2023 को ये बैच स्टार्ट होने वाला है। ऑफलाइन बैच होगा ये, ऑनलाइन बैच नहीं होगा, ऑफलाइन आपका ये बैच होगा, जयपुर में होगा। आप इस व्हाट्सएप नंबर पे जो भी इच्छुक विद्यार्थी हैं वो संपर्क करें, उनको हम एड्रेस बता देंगे। फीस मैंने आपको बताई दी है, वन टाइम आपको करने की ज़रूरत है और बहुत अच्छे से पूरा जैसे इंग्लिश में पोस्टमार्टम होता है वैसे ही इफिशियंसी और प्रोफिशिएंसी का पोस्टमार्टम होगा और बिल्कुल सेटिस्फैक्ट्री आपको सारी चीज़ें मिलेगी। तो आप लोग ये बैच ज़रूर ज्वाइन करें, जो भी सीखना चाहते हैं वो सभी इच्छुक विद्यार्थी इस व्हाट्सएप नंबर पे क्लियर करें, ठीक है। और 8 बजे जो अपनी इंग्लिश की क्लास होगी तो उसको लेना आप ना भूलें। तो।